हेलो एवरीवन, कैसे हैं आप सभी लोग। आज 25 सितंबर है, आप सभी को मेरा नमस्कार। और देखो, एक आरटीआई डाली गई थी कि रेलवे में ग्रुप सी और ग्रुप डी की वैकेंसी अभी कितनी है, यानी कि कितने पद वर्तमान में रिक्त हैं। तो यहाँ पर रेलवे ने जो रिप्लाई दिया है उसमें ये कहा है कि 31 अगस्त 2024 तक ग्रुप डी के लिए 11,990 पद खाली हैं और ग्रुप सी में 17,975 पद खाली हैं नॉर्दर्न रेलवे में। तो देखो, इतने सारे पद यहाँ पर रिक्त हैं। एक बात और आपको बता दें कि जो ग्रुप डी की पोस्टिंग होती है रेलवे में, उसमें अक्सर ना आईटीआई मांगी जाती है, तो जो आईटीआई वाले अभ्यर्थी होते हैं उनको फ़ायदा मिल जाता है। तो देखो, अगर आप आईटीआई नहीं किए हो और आपकी उम्र अभी ग्रुप डी की वैकेंसी के मुताबिक है तो आप आईटीआई कर लोगे तो आपको आसानी से जॉब मिल सकती है, क्योंकि कुछ विशेष योग्यता के लिए जब भी कोई वैकेंसी आती है तो मैं देखता हूँ कि बहुत सारे लोग तो आवेदन ही नहीं कर पाते हैं, क्योंकि उनके पास वो एलिजिबिलिटी रहती नहीं है। सामान्य तौर से देखा जाए तो बीए, बीएससी, एमए, एमएससी वाले जो पद होते हैं उसमें आवेदनों की भरमार हो जाती है, लेकिन जैसे ही वहाँ पर कुछ टेक्निकल मांगा जाता है तो फिर उसमें दिक्कत हो जाती है, क्योंकि बहुत सारे लोग टेक्निकल होते नहीं हैं। हालांकि आवेदन तो बहुत सारे होते हैं, लेकिन फिर भी संख्या सीमित हो जाती है। आप इस बात को समझ पा रहे होंगे। तो रेलवे में कुल मिला के बहुत सारे पद अभी रिक्त हैं नॉर्दर्न रेलवे में, और आने वाले समय में अगर पद रिक्त हैं तो भरे भी जाएंगे। आपके पास पर्याप्त समय है, अगर आप चाहें तो अभी भी अपनी आईटीआई को कंप्लीट कर सकते हैं। हाँ, आईटीआई करने से पहले जो रूल्स रेगुलेशंस हैं भर्ती के, जो एज लिमिट है उसको आप देख लीजिएगा, उसके बाद आप आगे बढ़ सकते हैं। खैर, आगे बढ़ते हैं और देखो, बात करेंगे यहाँ पर उत्तर प्रदेश में नए शिक्षक भर्ती के बारे में। जैसा कि आप लोग जानते हैं कि शिक्षा सेवा आयोग का गठन कर दिया गया है, अध्यक्ष और एग्जामिनेशन कंट्रोलर भी आ चुके हैं और अब अभ्यर्थी जो हैं वो व्यग्रता से इंतज़ार कर रहे हैं परीक्षा कैलेंडर का। लेकिन यहाँ पर शिक्षा सेवा आयोग के पास अभी भी कोई नई भर्ती का अधियाचन ही नहीं आया है। हालांकि अधियाचन के लिए तो उन्होंने पत्र लिख दिया है, लेकिन अभी तक कोई अधियाचन आया नहीं है और अधियाचन आने में अभी वक्त भी लगेगा। तो मिला जुला कर यहाँ पर स्थिति ये बन रही है कि अभी जो दो परीक्षाएं हैं उनको कराने के साथ ही परीक्षा कैलेंडर जारी हो पाएगा। उम्मीद ये जताई जा रही है कि साल के अंत तक आपकी TGT PGT की परीक्षा अखबार के मुताबिक, यहाँ पर अखबार ने जो बातें लिखी हुई है मैं आपको बता रहा हूँ कि साल के अंत तक आयोग लंबित भर्ती परीक्षाएं, लंबित का मतलब वही TGT PGT 2022 की परीक्षा और असिस्टेंट प्रोफेसर की परीक्षा कराने के साथ नए अधियाचन मिलने पर कैलेंडर जारी करेगा। यानी कि नया कैलेंडर आने में अभी आपको काफ़ी वेट करना पड़ेगा। अब देखो, काफ़ी वेट तो आपको पक्का करना पड़ेगा यहाँ पर, क्योंकि अभी जो है जो ये प्रक्रिया है, अभ्यर्थी ये कह रहे हैं कि प्राइमरी में अठहत्तर हज़ार पद खाली हैं, अठहत्तर हज़ार पद खाली हैं और अशासकीय महाविद्यालयों में असिस्टेंट प्रोफेसर के लिए भी एक हज़ार से अधिक पद खाली हैं। प्राचार्य के भी करीब डेढ़ सौ पद जो हैं वो खाली हैं। तो फिलहाल आयोग ने उच्च शिक्षा निदेशालय से अब तक रिक्त पदों का अधियाचन नहीं मांगा है। हालांकि निदेशालय ने अपने स्तर से रिक्त पदों की गणना को शुरू करा दिया है। सभी प्राचार्यों को पत्र जारी करके रिक्त पदों के बारे में जानकारी मांग ली गई है।
फिलहाल अभी कम से कम ये सारी जो प्रक्रियाएं हैं उसमें एक माह का वक्त लगेगा। और अगर देखें कि जो प्राथमिक शिक्षक भर्ती है तो उसमें जो रिक्त पदों का अध्याचन मांगा गया है, लेकिन इसमें भी आयोग को अध्याचन अभी मिलने में वक्त लगेगा, यानी कि कैलेंडर जारी होने में अभी काफ़ी समय लग सकता है। तो आप ये मान चलिए कि TGT PGT की परीक्षाएं कैलेंडर के मुताबिक और इस अखबार के मुताबिक साल के अंत तक हो सकती हैं, लेकिन अभी भी वर्तमान समय में एग्ज़ाम डेट के लिए तो कोई भी मतलब हाइलाइट्स नहीं है कि परीक्षा कब तक हो पाएगी। हाँ, एक बात ज़रूर है कि परीक्षा कैलेंडर जारी करने के लिए कमेटी का गठन कर दिया गया है और अभी जब तक ऑफिशियल डिक्लेरेशन ना हो जाए तब तक आप ये तय नहीं कर मान सकते कि जो आपकी TGT PGT की परीक्षाएं हैं वो साल के अंत तक हो पाएंगी या फिर अगले साल की शुरुआत में या शुरुआत की पहली तिमाही में हो पाएंगी। फिलहाल जो भी अपडेट रहेगी वो मैं आपको देता रहूँगा। बस आप ये मान चलिए कि आपकी जो लंबित परीक्षाएं हैं वो पहले होंगी, इसके बाद 2025 में ही आपको नई भर्तियों का विज्ञापन देखने को मिलेगा। तो ये सारी जानकारी है शिक्षा सेवा आयोग के बारे में। आगे बढ़ते हैं। देखो, वीडीओ के 2500 पदों पर जल्द करें भर्ती। हमारे जो डिप्टी सीएम है केशव मौर्य, उन्होंने कहा है कि ग्राम्य विकास विभाग के अधिकारियों को उन्होंने निर्देश जारी किए हैं कि जितने भी ग्राम्य विकास अधिकारियों वीडीओ के खाली पद हैं तो इनकी संख्या यहाँ पर बताई जा रही है कि लगभग 2500 पद खाली हैं, इनको यथाशीघ्र भरा जाए। देखो, ये जो भर्ती होगी वो यूपी ट्रिपल एस सी से होगी, वीडीओ की जो भर्ती होती है, और इस पर एक बार ऑलरेडी भर्ती हो चुकी है तो आपको बताने की ज़रूरत नहीं है। हालांकि अगर आप कहेंगे तो मैं आपको पुनः बता दूंगा कि जो वीडीओ के लिए एलिजिबिलिटी होती है, सिलेबस होता है और बाकी जानकारी क्या होती है, क्योंकि ऑलरेडी इसके लिए सब कुछ डिसाइडेड हो चुका है, सब कुछ निश्चित हो चुका है। फिलहाल यहाँ पर मुख्य बात यह है कि वीडीओ के लिए बहुत ही जल्द भर्तियों को किए जाने के बारे में यहाँ पर जानकारी मिल रही है और ये कहा जा रहा है कि वीडीओ के कुल मिला के जो 2500 पद खाली हैं उनको यथाशीघ्र भरा जाए। ठीक है, तो इसके निर्देश जो है उप मुख्यमंत्री केशव प्रसाद ने ग्राम विकास अधिकारियों को जारी कर दिए हैं। तो देखो, आप लोग बिल्कुल तैयारी में लग सकते हो, क्योंकि ग्राम विकास विभाग में ये 2500 पद जो हैं एक बड़ी भर्ती के रूप में माने जाएंगे, क्योंकि एक तो सीटों की संख्या अब दिन प्रतिदिन घटती जा रही है, उसमें अगर कुल मिला के 2500 खाली पद दिखाई दे रहे हैं आपको तो ये एक बड़ी भर्ती होगी। तो आप मान चल सकते हैं कि ये जो भर्ती होगी वो पीटी 2023 से ही होगी। ठीक है, तो ये जो आपके रिक्त पद हैं 2500 वीडीओ वाले, इनकी भर्ती जो है वो पीटी 2023 से ही करवाई जाएगी, क्योंकि अगर यथाशीघ्र की बात की जा रही है तो इसके अलावा इनके पास कोई विकल्प नहीं है। और यूपी ट्रिपल सी जो है वो वीडीओ की भर्ती जो है इसी से करवा पाएगा, अदरवाइज इनको पीटी 2024 करवाना पड़ेगा। हालांकि लोअर पीसीएस के लिए अभी बहुत सारे अभ्यर्थी इस बात की भी डिमांड रख रहे हैं कि लोअर पीसीएस की जो भर्ती हो वो पीटी 2024 से हो।
देखो, यहाँ पर राज्य सरकार ने बेहतर शहरी सुविधा देने के लिए उत्तर प्रदेश पालिका सेवा संवर्ग का पुनर्गठन किया है। इसमें जो पदों की संख्या थी पहले तीन हज़ार पचासी थी, उनको बढ़ाकर छः हज़ार छः सौ छियासी कर दिया गया है। यानी कि अब कुल मिला के छत्तीस सौ एक पद यहाँ पर बढ़ गए हैं और इन पदों पर जल्दी भर्तियाँ की जाएंगी। तो निकाय काडर का पुनर्गठन किया गया है, छत्तीस सौ एक पदों पर जल्द भर्तियां की जाएंगी, ये जानकारी यहाँ पर मिल रही है। मुख्यमंत्री योगी आदित्यनाथ ने कैबिनेट के बैठक में प्रस्ताव को मंजूरी दे दी है। निकायों में पदों की संख्या जो है वो बढ़ चुकी है और फिलहाल अभी जो स्वीकृत पद हैं वो तीन हज़ार पचासी थे, मतलब कुल छत्तीस सौ एक पद बढ़ गए हैं और इन पदों पर भर्ती की जाएगी। तो ये जो पद हैं इस पर भर्तियां किस प्रकार से होंगी, हालांकि इसके बारे में कोई ऑफिशियल डिक्लेरेशन नहीं है, लेकिन ये मान के चलिए कि ये जो भर्तियां होंगी ये भी यूपी ट्रिपल एस सी के माध्यम से ही की जाएंगी। तो फिलहाल ये एक अच्छी खबर है उन अभ्यर्थियों के लिए जो लोग ग्रुप सी और ग्रुप डी की वैकेंसी का इंतज़ार कर रहे हैं, उनके लिए यह एक बहुत ही शानदार खबर है। आगे बढ़ते हैं और देखो एक बात और भी कि जो लोग यहाँ पर बीपीएड, एमपीएड या फिर बीएलएड करना चाहते हैं वो लखनऊ विश्वविद्यालय में जाकर डायरेक्ट एडमिशन ले सकते हैं। और ये ऐसे कोर्सेज हैं जहाँ पर डायरेक्ट एडमिशन लेने के लिए आदेश जो हैं कुलसचिव के द्वारा जारी कर दिए गए हैं। लेकिन एक बात तय है कि अगर आपने एल यू आर एन में अपना पंजीकरण करा रखा है तभी आपको डायरेक्ट एडमिशन मिलेगा। लखनऊ विश्वविद्यालय की केंद्रीय प्रवेश प्रक्रिया के तहत बीएलएड के 18 कॉलेजों में 855 सीटें हैं, एमपीएड के 3 कॉलेजों में 124 और बीपीएड के 5 कॉलेजों में 460 सीटों पर प्रवेश प्रक्रिया आयोजित की गई थी। अब यहाँ पर कुलसचिव ने कहा कि जिन कॉलेजों में तीनों पाठ्यक्रम चल रहे हैं और सीटें खाली जा रही हैं तो वो अपने स्तर से मेरिट देखकर डायरेक्ट एडमिशन ले सकते हैं। तो ये भी एक अच्छी बात है ऐसे अभ्यर्थियों के जो लोग जो लोग जो है बीपीएड, एमपीएड या फिर बीएलएड करना चाहते हैं। और ये जानकारी आप तक भी पहुंचनी चाहिए थी, इसलिए मैंने इसे आज की न्यूज़ में शामिल कर लिया है। तो बड़ी बड़ी परीक्षाओं में फंसा आयोग, नई भर्तियों की उम्मीद कम। यहाँ पर बात करेंगे यूपीपीएससी के बारे में। और यूपीपीएससी के बारे में क्या बात करें, आपको पता ही है कि अगले महीने पीसीएस की परीक्षा करवानी है और दिसंबर में आरओ आरओ की परीक्षा करानी है। दोनों ही परीक्षाएं बड़ी परीक्षाएं हैं। इसी बीच सोशल मीडिया में कुछ खबरें और भी वायरल होती रहती हैं, जैसे कि आपने कल पढ़ा होगा कि फेसबुक पर एक न्यूज़ चल रही थी कि पीसीएस की परीक्षा जो है पोस्टपोन हो सकती है क्योंकि परीक्षा केंद्र नहीं मिल रहे हैं। लेकिन हालांकि मुझे लगता है कि पीसीएस की जो परीक्षा है ये अपने बिल्कुल तय समय पर होगी और पोस्टपोन होने की संभावना बिल्कुल भी नहीं है। तो आप लोग जो डेट यहाँ पर डिसाइडेड है सत्ताईस अक्टूबर, छब्बीस सत्ताईस अक्टूबर, आप मान चलिए कि आपकी जो परीक्षा होगी वो छब्बीस सत्ताईस अक्टूबर को ही होगी। लेकिन फ्रेंड्स इसी बीच मैं आप लोगों से ये भी कहना चाहूँगा कि आप लोग चाहें तो आयोग को पत्र भेज सकते हैं कि जो दो दिनों में परीक्षा कराने की योजना है उसको एक ही दिन में करवाया जाए। और मैं भी यही चाहता हूँ कि पीसीएस की जो परीक्षा है वो एक ही दिन में हो तो बेहतर है, क्योंकि अगर एक ही दिन में परीक्षा होती है तो जो नॉर्मलाइजेशन वाला मैटर होता है वो, और साथ ही साथ ये भी कि छब्बीस का पेपर टफ था या आसान था, सत्ताईस का पेपर टफ था या आसान था, इस चर्चा पर विराम लग जाता है। और आगे चल के जो प्रक्रिया होती है वो काफ़ी साफ़ सुथरी रहती है, क्योंकि कभी-कभी ऐसा भी होता है ना कि नॉर्मलाइजेशन को लेकर भी मामला जो है कोर्ट में पहुंच जाता है कि भैया ये पेपर टफ था तो हमारे अंक घट कैसे गए और उनका पेपर सरल था तो उनके अंक बढ़ कैसे गए। ये सब ये सब चीज़ दिक्कतें जो है आती हैं। फिलहाल अभी पीसीएस के बारे में और आरओ की तैयारी में ही आयोग लगा हुआ है। यही वजह है कि अभी जो कुछ बहुत ही महत्वपूर्ण भर्तियां हैं, जैसे कि राजकीय महाविद्यालयों में गवर्नमेंट डिग्री कॉलेज में असिस्टेंट प्रोफेसर की भर्ती, खंड शिक्षा अधिकारी की भर्ती, राजकीय इंटर कॉलेजों में प्रवक्ता की भर्ती यानी कि GIC प्रवक्ता की भर्ती, LT grade और सम्मिलित राज्य अभियंत्रण सेवा जैसी जो भर्तियां हैं, इनका उल्लेख अभी 2024 के कैलेंडर में किया भी नहीं गया था। और ये मान चलिए कि ये भर्तियां आपको इस साल देखने को मिलेंगी भी नहीं, मतलब ये सारी भर्तियां आपको मिलेंगी 2025 में ही। तो 2025 में ही लग रहा है ये भर्तियां जाएंगी। हालांकि बहुत सारे अभ्यर्थी इसी बीच ओवर एज भी हो रहे हैं, बहुत सारे लोग एक एक दिन का इंतजार कर रहे हैं और मैं बहुत ही दुखी महसूस करता हूं उन अभ्यर्थियों के लिए जिन्होंने विगत तीन साल से चार साल से, देखो मैं सही बताऊं ना, एक मेरे इस चैनल पर व्यूवर थे, अब नाम उनका मैं ले सकता हूँ, सजल यादव जी नाम था उनका। वो लगातार जो है ना विगत कई वर्षों से तैयारियां कर रहे थे, लेकिन बेचारे ओवर एज हो गए और अब उन्होंने पहली बात तो ये है कि अब चैनल पर दिखते नहीं हैं और साथ ही उन्होंने तैयारी भी बंद कर दी है। लेकिन जब तक वो अपनी तैयारी कर रहे थे बहुत ही सजगता से कर रहे थे, रेगुलर अपडेट्स लेते थे और मतलब बहुत ही मेहनत की थी उन्होंने। लेकिन बहुत तकलीफ़ होती है कि ऐसे अभ्यर्थी जो मेहनत करते हैं और फिर वैकेंसी न आने की वजह से उनको भर्ती नहीं मिल पाती है। वो तैयारी तो करते हैं लेकिन उनको स्टेज नहीं मिलता है अपनी दक्षता, अपनी तैयारी को दिखाने का, और अंततः एक दिन बिना खेले ही वो आउट हो जाते हैं। बहुत ही दुखद बात है, ये बहुत ही बुरी बात है। अब क्या बताएं आपसे कि कितनी तकलीफ़ होती है ऐसे अभ्यर्थियों को देखकर, सुनकर, मिलकर, जो अपनी गलती से नहीं दूसरों की गलती की वजह से मैदान में हार जाते हैं। फिलहाल देखो, मैं आप लोगों से कहना चाहूँगा कि ज़िंदगी में गवर्नमेंट जॉब ही सब कुछ नहीं होती है। बहुत सारी चीज़ें हैं जिनको करके आप जीवन में अपने जीवन को एक नया उद्देश्य और इसको ज़्यादा अर्थपूर्ण आप बना सकते हैं। कभी भी उम्मीद मत हारिएगा और कभी भी ये मत सोचिएगा कि जो गवर्नमेंट जॉब है आपकी जीवन सार्थकता बस वहीं तक है जब तक आप गवर्नमेंट जॉब में नहीं आ जाते हैं। बहुत सारी चीज़ें हैं, आपने देखा होगा कि आपकी दैनिक रोजगार रोज़मर्रा में जो भी चीज़ें शामिल हैं, जो भी बहुत वैल्यू एडेड चीज़ें हैं, जो चीज़ें आपके जीवन में मूल्य स्थापित करती हैं, उनकी स्थापना किसी प्राइवेट संस्था नहीं की हुई है, उनको किसी प्राइवेट नहीं बनाया हुआ है। आप खुद एक बार सोच लीजिएगा। बाकी गवर्नमेंट जॉब मिल जाए तो अच्छी बात, नहीं मिल रहा है तो कोई बात नहीं यार, आपके अंदर हुनर है तो आप कुछ भी कर सकते हैं। फ़िलहाल कई सारी भर्तियां हैं और कहने का मतलब ये है कि फ़िलहाल इस साल जो आयोग है यूपीपीएससी, वो दो बड़ी परीक्षाओं में उलझा हुआ है और ये जो भर्तियां हैं ये तो इस साल होने की जो संभावना है बहुत ही कम है। साथ ही साथ पीसीएस जे के लिए भी अभ्यर्थी जो है वो वेट कर रहे हैं। और बाकी कहानी आपको पता ही है कि LT ग्रेड में छः साल हो गए, खंड शिक्षा अधिकारी में जो है पाँच साल हो गए। अब इन सब बातों को तो छोड़ो, यहाँ पर अगर आप देखोगे तो LT ग्रेड 2018 के बाद जो एक सूची आई थी 2023 में 28 जून को, जिसमें कुल मिलाकर चार सौ तेरह अभ्यर्थियों को विभिन्न विषयों में चयनित किया गया था, उनका अभिलेख सत्यापन भी हो चुका है और फिर शिक्षा निदेशालय को उनको भेज दिया गया कि इनको अप्रूवल देके ऑनलाइन जो है तैनाती का प्रस्ताव शासन को भेजा गया, लेकिन आज तक उनको मंजूरी नहीं मिल पाई। मतलब ऐसे अभ्यर्थी जो कि चयनित हैं और अब फिलहाल सिर्फ उनको पोस्टिंग मिलनी है, उनकी भी पोस्टिंग अभी तक नहीं मिल पा रही है। 2018 की वैकेंसी है, अभी तक पोस्टिंग नहीं है। अभ्यर्थी जो दर बदर भटक रहे हैं, कोई सुनवाई नहीं हो रही है। और एक तो इनकी संख्या काफ़ी कम है, 435 ही है केवल ये। अगर कहीं पर जाते भी हैं तो लोगों को लगता है सिर्फ 435 ही तो हैं। संख्या बल भी जो है बहुत मायने रखता है। ये बात तो आप मान के चलिएगा कि जब तक आपकी मुट्ठी बंधेगी नहीं तब तक कोई आपको भाव नहीं देगा। सोशल मीडिया पर अगर आप हमसे कनेक्ट होना चाहते हैं तो आप हमें फेसबुक पर, व्हाट्सएप पर, इंस्टाग्राम पर या जहां पर भी आप मौजूद हैं आप हमें सर्च करके हमको फॉलो कर सकते हैं। टेलीग्राम पर आपको लेक्चर की पीडीएफ प्रोवाइड की जाती है और Current Affair साथ ही साथ स्टडी जीके के क्विज भी आपको टेलीग्राम चैनल पर दिए जाते हैं। अगर आप R O R O, U P P S C, U P triple S C आदि परीक्षाओं की तैयारी कर रहे हैं तो आप ओनली जीएस मास्टर क्लास को सब्सक्राइब कर लीजिएगा। ये चैनल मेरा ही चैनल है और मैं यहाँ पर आप लोगों को जीएस और करंट के बारे में पूरी जानकारी उपलब्ध कराता हूँ। और देखो फ्रेंड्स, अगर आप Current Affair क्विज लगाना चाहते हैं तो इसके लिए मैंने एक अलग से WhatsApp Group क्रिएट किया हुआ है, जिसका लिंक आपको पहले कमेंट में मिल जाएगा। आप ज्वाइन कर लीजिएगा, यहाँ पर आपको Current Affair पढ़ने को और क्विज लगाने को मिल जाएगा। ठीक है, बाकी जो मंथली पीडीएफ है हर महीने की ये आपको दी जाती है, इसमें स्टैटिक जीके के बहुत सारे पॉइंट शामिल होते हैं और अगर आप इतना पढ़ लेते हैं तो आपको कुछ और पढ़ने की ज़रूरत तो नहीं पड़ेगी, क्योंकि एक बार पढ़ के आप देख लीजिए। ये जो पीडीएफ होती हैं ये पीसीएस, आरओ, आरओ, शिक्षक भर्ती, ग्रुप सी, ग्रुप डी की जो भी परीक्षाएं होती हैं, यूजीसी नेट वगैरह की, सबके लिए बहुत हेल्पफुल होती हैं। और बहुत सारे बच्चे जो हैं जो कि हर महीने इसको पढ़ते हैं और गुणवत्ता के बारे में आप उनसे जान सकते हैं। साथ ही साथ अगर आप चाहें तो जनवरी से लेकर अगस्त तक का संपूर्ण Current Affair एक साथ कंपाइल करके मैंने अपलोड कर दिया है। दोनों की जो डाउनलोड लिंक है वीडियो के डिस्क्रिप्शन में है। देखो फ्रेंड्स, आपको अपने पैसे का प्रबंधन करना आना चाहिए। आप पैसे वहाँ पर खर्च मत करिए जहाँ पर जो चीज़ें खाकर आपका स्वास्थ्य बिगड़ सकता है। ठीक है, मैं कहता हूँ कि जो चीज़ें आपके शौक़ में शामिल हैं उनको आप हफ्ते में एक बार कर सकते हैं, लेकिन स्टडी स्टडी ही आपके जीवन को बदल सकती है। तो किताबों में अगर आपको इन्वेस्ट करना पड़े तो सोचिए मत, क्योंकि ये किताबें आपके जीवन को बदल सकती हैं। तो जब भी बात आए किताबों की तो किताबें परचेज करने में बिल्कुल कोताही मत बरतिए। यही वो चीज़ें हैं जो कि आपके जीवन में बिल्कुल यू टर्न ला सकती हैं। आपको समझ में आ जाएगा कि जो आपकी ज़िंदगी अभी है इससे पचास गुना बेटर हो सकती है। मिलते हैं आपसे अगले वीडियो में। अच्छा लगा है तो लाइक और शेयर करते रहिएगा। पहली बार हैं तो सब्सक्राइब किए बगैर मत जाइएगा दोस्तों। धन्यवाद आपका।